जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल study blaster पर और मेरा नाम है दिनेश आर्य। उम्मीद करते हैं कि आपकी रेलवे ग्रुप डी की तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। और आज का वीडियो हमारा इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ग्यारह अक्टूबर को जिन भी कैंडिडेट्स का यहाँ पर एग्जाम है hubli zone वाले, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा क्योंकि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं। अम्ल, क्षारक एवं लवण यानी कि एसिड, बेसेस एंड सॉल्ट से जितने भी एन सी ई आर टी के यहाँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो सभी क्वेश्चन आपको इस वीडियो में डिस्कस किए जाएंगे। तो इसीलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो का एक भी सेकंड मिस मत कीजिएगा क्योंकि हर एक क्वेश्चन यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। कोई सा भी क्वेश्चन यहाँ पर डायरेक्ट आपकी जो है एग्जाम में छपकर आ सकता है। तो यहाँ देखिए, नींबू के खट्टे होने का क्या कारण है? तो नींबू में साइट्रिक एसिड यानी कि C six H eight O seven की उपस्थिति के कारण यहाँ पर नींबू का जो स्वाद है वो खट्टा होता है। अगला है यहाँ पर वह जलीय विलयन जो लाल लिटमस को नीला कर देता है वो क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है सोडियम कार्बोनेट। और सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मूला ध्यान रखिएगा N A two C O three. ये देखिए, एक यहाँ पर एक और चीज़ ध्यान रखिएगा कि कठोर परिश्रम के पश्चात थकान महसूस होने के कारण मांसपेशियों में क्या है, तो लैक्सिट लैक्टिक एसिड जो है उसका यहाँ पर संचय हो जाता है। तो लैक्टिक एसिड जो है उसकी वजह से यहाँ पर जो है आपको थकान महसूस होने लगती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा कि फोटोग्राफी में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो फोटोग्राफी के दौरान यहाँ पर ऑक्जेलिक अम्ल C two H two O four का यहाँ पर यूज़ किया जाता है। बेकिंग पाउडर के निर्माण में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो ये टार्टरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। पेय सोडा की रासायनिक प्रकृति कैसी होती है? तो अम्लीय होती है। अगला है यहाँ पर ऑयल ऑफ विट्रियल किसे कहते हैं? तो सल्फ्यूरिक एसिड जो होता है H two S O four, H two S O four ध्यान रखिएगा, कई बार यहाँ डायरेक्टली फॉर्मूला भी आपसे पूछ लिया जाएगा, बहुत ये रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन भी कि सल्फ्यूरिक एसिड का फॉर्मूला क्या है, तो H two S O four होता है। सेब में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो मैलिक एसिड जो है यहाँ पर सेब में पाया जाता है, सी फोर एच सिक्स और ओ फाइव यहाँ पर इसका फॉर्मूला होता है। रसायन उद्योग यानी कि केमिकल इंडस्ट्री में कौन सा अम्ल तेजाब के रूप में जाना जाता है? तो सल्फ्यूरिक एसिड जो है H two S O four जो है यहाँ पर तेजाब के रूप में जाना जाता है। अब यहाँ देखिए विरंजक चूर्ण ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम जो है वो यहाँ पर कैल्शियम हाइपोक्लोराइट है और इसका रासायनिक सूत्र सी ए सी एल ओ का होल टू है। यहाँ पर देखिएगा यह जल में पूर्णतः विलेय यानी कि कम्प्लीटली सॉल्यूबल है, ये भी आपको इससे क्वेश्चन ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर नीला थोथा क्या है? तो नीला थोथा यहाँ पर कॉपर सल्फेट को बोलते हैं, C U S O four into multiple five S two O इसका कम्प्लीटली जो है फॉर्मूला होता है। टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने के लिए किस प्रयुक्त क्षारक का प्रयोग किया जाता है? तो कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट का। अगला है यहाँ पर खाने का नमक किससे बनता है? तो शक्तिशाली अम्ल व शक्तिशाली क्षार से यहाँ पर खाने का नमक बनता है। ऐसा अम्ल जिसमें ऑक्सीजन अनुपस्थित होती है तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच सी एल के अंदर यहाँ पर ऑक्सीजन अनुपस्थित होती है।
अम्लीय विलयन का पी एच मान कितना होता है? तो यहाँ पर जो है सात से कम होता है। अगला है यहाँ पर क्षारीय भूमि सुधारक के रूप में कौन सा रसायन कार्य करता है? तो calcium sulphate C A S O four यहाँ पर कार्य करता है। दूध से दही बनाने में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो लैक्टिक एसिड का C three H six O three का यहाँ पर यूज़ किया जाता है। खाद्य पदार्थों के परिरक्षण हेतु किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? तो बेंजोइक एसिड का यूज़ किया जाता है। स्वचालित वाहनों में प्रयोग होने वाली बैटरी में कौन सा अम्ल प्रयोग किया जाता है? तो सल्फ्यूरिक एसिड यहाँ पर H two S O four use किया जाता है। मृदा में सर्वाधिक अम्ल मुक्त करने वाला तत्व कौन सा है? तो अमोनियम सल्फेट है। जिप्सम का रासायनिक नाम क्या है? तो कैल्शियम सल्फेट यहाँ पर जिप्सम का रासायनिक नाम है। अब यहाँ देखिए ये है आपके एसिड, ये इनके सोर्सेस हो गए और ये इनके यूजेस हो गए। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि इसको अगर हम पढ़ाएंगे तो बहुत लंबा वीडियो यहाँ पर हो जाएगा और इसमें कुछ ज़्यादा खास पढ़ाने के लिए है नहीं। आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर इन सारी चीज़ों को एक बार ज़रूर अपनी नज़र से निकाल लीजिएगा क्योंकि इनसे भी कई बार क्वेश्चन बन जाता है। यहाँ पर देखिए कई बार आपसे पूछ लिया जाता है कि सिट्रिक एसिड का जो यूज़ है वो क्या है? तो धातु की सफाई में, खाद्य संरक्षण में, चमकदार जो है नमक के उसमें यानी कि एफरवेसेंट जो सॉल्ट होता है उसमें यहाँ पर जो है आपका सिट्रिक एसिड का यूज़ किया जाता है। अब यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन जो कि आपके ग्रुप डी में पूछा गया है। इस बार आपके एक शिफ्ट के अंदर ये वाला क्वेश्चन भी रिपीट हुआ था कि कृत्रिम वर्षा यानी कि आर्टिफिशियल रेन कराने के लिए सिल्वर आयोडाइड ए जी एल का प्रयोग किया जाता है। कॉपर सल्फेट का जलीय घोल अम्लीय क्यों होता है? जल अपघटन के कारण। नेक्स्ट है जल की कठोरता किन पदार्थों से दूर की जाती है? और आपको ध्यान होगा छह अक्टूबर की यहाँ पर पहली और दूसरी शिफ्ट में ये क्वेश्चन दो बार रिपीट हुआ था कि सोडियम कार्बोनेट व कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के द्वारा जो है जल की कठोरता दूर की जाती है। चींटी के काटने पर जलन क्यों महसूस होती है? क्योंकि चींटी द्वारा फॉर्मिक एसिड जो है H C O O H का स्राव करने के कारण यहाँ पर जो है जो चींटी के काटने पर जलन महसूस होती है। कौन सी गैस अग्निशामक के रूप में प्रयोग की जाती है? तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है, जितने भी फायर एक्सटिंग्विशर होते हैं उनमें सी ओ टू भरी होती है, कार्बन डाइऑक्साइड भरी होती है। मुख में उपस्थित लार जो सलाइवा है उसका पी एच लेवल कितना होता है? तो लगभग लगभग सेवन पॉइंट फाइव के आसपास होता है। यहाँ देखिए इस चीज़ को, इस नोट को ध्यान रखिएगा कि अम्ल नीले लिटमस पेपर को लाल रंग में तथा क्षारक लाल लिटमस को नीले रंग में परिवर्तित कर देते हैं। यहाँ से भी क्वेश्चन आपके पूछा जाता है। घर में सिरका कैसे बनता है? तो स्टार्च के किण्वन यानी कि फर्मेंटेशन के द्वारा बनता है। यहाँ देखिए कोका कोला में किस अम्ल की उपस्थिति के कारण खट्टा स्वाद होता है? तो यहाँ पर फॉस्फेरिक जो एसिड आता है, फॉस्फेरिक एसिड के कारण यहाँ पर इसका स्वाद खट्टा होता है। शुद्ध जल का पी एच मान कितना होता है? तो यहाँ पर सात होता है। अचार के परिरक्षण हेतु उसमें कौन सा अम्ल मिलाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा उसमें सिरका मिलाया जाता है, साधारण भाषा में सिरका है, और एसिटिक एसिड भी यहाँ पर मिलाया जाता है। अम्ल व क्षारों की पहचान इंडिकेटर के लिए मुख्यतः है किन पदार्थों का प्रयोग किया जाता है? तो लिटमस पेपर का और यहाँ फिनाफ्थेलिन का और यहाँ मेथिल ऑरेंज का उपयोग किया जाता है। देखिए क्षारक जो है लाल लिटमस को नीले रंग में और मेथिल ऑरेंज को यहाँ पर पीले रंग में और फिनोफ्थलीन को गुलाबी रंग में परिवर्तित कर देते हैं। अगला क्वेश्चन जो कि रिपीट हुआ था आपके ग्रुप डी में कि वायु में किसके अधिक सांद्रण के कारण अम्ल वर्षा होती है, तो सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रस ऑक्साइड के कारण। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का जलीय विलयन क्या कहलाता है, तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कहलाता है। Most important question, star mark करके रख लीजिएगा। किसके द्वारा पी एच मान को मापा गया था, तो सोरेनसन के द्वारा पी एच मान को मापा गया था। गंध सूचकों यानी कि ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स के रूप में मुख्यतः प्याज व वनीला का प्रयोग किया जाता है। ये क्वेश्चन भी आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ देखिए इस लिस्ट को हम डिस्कस कर रहे हैं, इसमें से हर शिफ्ट के अंदर एक क्वेश्चन आपके डायरेक्ट आ रहा है, तो इसीलिए इसको एक बार ध्यान से देख लीजिएगा कि सोडियम क्लोराइड यानी कि एन ए सी एल जो है, साधारण नमक का फॉर्मूला होता है एन ए सी एल, ये किस उपयोग में आता है, तो भोजन निर्माण में आता है, अचार के परिरक्षण करने में आता है, अत्यधिक ठंडे देशों में जमी हुई बर्फ़ को पिघलाने के लिए आता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड N A O H जो कि कास्टिक सोडा भी कहलाता है, तो साबुन हो गया, कागज़ हो गया, अपमार्जक का निर्माण हो गया, पेट्रोलियम शोधन हो गया, कपड़ा निर्माण के उद्योग में ये यूज़ आता है। और छः अक्टूबर की थर्ड शिफ्ट के अंदर ये क्वेश्चन डायरेक्ट उठकर आया था इसी तरह से, चाहे इसे आप मैच करके देख सकते हैं, किसी भी चैनल पर जाके देख लीजिए, आपको ये मिल जाएगा क्वेश्चन की छः अक्टूबर को आया था या फिर नहीं आया था। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो है सी ए का होल ओ एस टू चूने का जो पानी होता है, इसका उपयोग चमड़ा उद्योग में किया जाता है। अम्लीय मृदा, जल एवं गंदे नालों के उपचार में भी जो है यहाँ पर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग किया जाता है। अब है अगला धावन सोडा, और इसका क्वेश्चन भी आपके छः अक्टूबर की फर्स्ट शिफ्ट में डायरेक्ट उठकर आया था। सोडियम कार्बोनेट जो है यहाँ पर N A two C O three जो होता है धावन सोडा, ये किस उपयोग में आता है, तो कांच और कागज़, साबुन, ईंट निर्माण उद्योगों में, आर्द्र अभिकर्ता के रूप में यानी कि वेट एजेंट के रूप में ये जो है यूज़ आता है। अगला है यहाँ पर सोडियम बाइकार्बोनेट, इसे स्टार मार्क कर लीजिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन के आने की इस बार संभावना ज़्यादा है। तो यहाँ N A H C O three जो है अग्निशामक के रूप में यूज़ आता है, भोजन के निर्माण में, खमीर बनाने में यूज़ आता है सोडियम बाइकार्बोनेट, जिससे कि खमीर का मतलब जैसे जो आपने देखा होगा यहाँ पर ब्रेड जो बनती है वो फूल जाती है, तो वो सोडियम बाइकार्बोनेट की वजह से यहाँ पर फूलती है। अगला है विरंजक चूर्ण, C A O C L C L bleaching powder जो है ये किस यूज़ में आता है, तो स्विमिंग पूल की सफाई करने में, पेयजल के कीटाणु शोधन में ब्लीचिंग एजेंट के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। अगला है यहाँ पर देखिएगा कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट जो है यहाँ पर प्लास्टर ऑफ पेरिस भी हम इसे कहते हैं। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है ये टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने में, और ये क्वेश्चन भी आपके छः अक्टूबर की शिफ्ट में आया था और यहाँ पर सात अक्टूबर को भी ये क्वेश्चन दोबारा से रिपीट हुआ है। टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने में, गृह निर्माण में, सतह को चिकना बनाने में, खिलौनों के निर्माण में जो है पी ओ पी, इसे पी ओ पी भी आता है कई बार, तो पी ओ पी का फुल फॉर्म भी पूछ लिया जाता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस यहाँ पर होता है पी ओ पी का फुल फॉर्म। यहाँ पर देखिएगा नेक्स्ट, स्वर्णकारों द्वारा आभूषण निर्माण की प्रक्रिया में निर्मित निर्मित जो एक्वारेजिया है, अम्लराज है, वो किन रसायनों का मिश्रण है, तो नाइट्रिक एसिड और हाइड्रोक्लोरिक एसिड का ये मिश्रण होता है।
लिटमस किससे प्राप्त किया जाता है? तो लाइकेन से प्राप्त किया जाता है। और लाइकेन से ही यहाँ पर एक क्वेश्चन आया था कि लाइकेन यहाँ किसके बने होते हैं, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आंसर नहीं पता हो तो छः अक्टूबर वाली पूरी शिफ्ट का हमने एनालिसिस दिया हुआ है, वहाँ जाकर देख लीजिए, उसमें आपको आंसर मिल जाएगा। शुद्ध जल में उपस्थित हाइड्रोजन H plus के सांद्रण का मान कितना होता है? तो दस की पावर माइनस सेवन होती है। नेक्स्ट है यहाँ पर एक अज्ञात गैस जल में शीघ्रता से घुल जाती है। गैस युक्त जलीय घोल में लाल लिटमस नीला हो जाता है। यह गैस हाइड्रोजन क्लोराइड के साथ सफ़ेद धूम्र भी होती है। यह अज्ञात गैस कौन सी है? तो ये एन एच थ्री यानी कि ये अमोनिया गैस है। अब यहाँ पर देखिए कुछ पदार्थों के पी एच मान आपको हमेशा ध्यान रहने चाहिए क्योंकि ये बार बार रिपीट होते रहते हैं। तो देखिएगा, और पी एच मान पढ़ने से पहले हम आपको एक चीज़ बता देते हैं कि अगर चैनल पर आज आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के वीडियोस हम लगातार आपके लिए लेकर आ रहे हैं। और साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आ गया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो यहाँ देखिए समुद्री जल का जो पी एच मान होता है वो एट पॉइंट फोर होता है। रक्त का ब्लड का पी एच मान यहाँ सेवन पॉइंट फोर होता है। लार का जो पी एच मान है सिक्स पॉइंट फाइव होता है। दूध का पी एच मान यहाँ सिक्स पॉइंट फोर होता है। मूत्र के पी एच मान की बात करें तो छः होता है। शराब का टू पॉइंट एट होता है और यहाँ सिरके का टू पॉइंट फोर होता है। नींबू का जो पी एच मान है वो होता है यहाँ पर टू पॉइंट टू। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।